क्वेश्चन है आपके सामने बच्चों, if the coefficient of x nine in this, मतलब इस, इसमें जो एक्स नाइन का कोफिशिएंट होगा और इसमें जो एक्स की पावर माइनस नाइन का जो कोफिशिएंट होगा, दोनों इक्वल हैं, तो हमें alpha बीटा के होल स्क्वायर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें एक्स नाइन का हमें कोफिशिएंट फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब उसका तरीका है हमारे पास, हमें पहले पता करना है इसके एक्सपेंशन में एक्स की पावर नाइन कब आएगा। तो उसका एक तरीका है, एक फॉर्मूला है, वो है R equal to N P minus M over P plus Q. इसमें एन क्या है, एन ये पावर है इलेवन, पी है इसमें जो पहला एक्स है उसकी पावर, क्यू है जो दूसरा एक्स है उसकी पावर, और एम जो है वो, वो एक्स की पावर है जिसका कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है यहाँ के केस में नाइन। तो ये एम है। तो पुट करते हैं, एन की जगह हम पुट करेंगे इलेवन, पी की जगह पुट करेंगे थ्री, ये हमारे पास है नाइन, इसकी जगह थ्री और इसकी जगह वन। ऊपर हमारे पास thirty three minus nine over four हो गया, इसको माइनस कर रहे हैं तो ट्वेंटी फोर ओवर फोर हो गया और ये सिक्स आ गया। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। इसका मतलब क्या है, सिक्स आर की वैल्यू सिक्स आ गई है। तो आर की वैल्यू सिक्स में आप एक्स नाइन आपको मिलेगा, उसी का कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है। तो आर की वैल्यू सिक्स के लिए हम कैसे सॉल्व करेंगे, हम लिखेंगे जनरल टर्म जो होता है टी आर प्लस वन, जो कि हो गया टी सिक्स प्लस वन। कैसे करते हैं, क्योंकि जनरल टर्म आपको लिखना पहले ही आना चाहिए, तो क्या लिखेंगे इलेवन सी सिक्स, जो पहला टर्म है अल्फा एक्स क्यूब इसकी पावर फाइव, और जो दूसरा है वन ओवर बीटा एक्स की पावर, इन दोनों का सब ये जो पावर है, ऐसे ही लिखते हैं ना, इलेवन माइनस सिक्स यहाँ लिखते हैं और इसको यहाँ लिखते हैं। अब जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ x की पावर कितना हो गया, फिफ्टीन हो गया, ये x की पावर सिक्स हो गया। सिंप्लीफाई करोगे तो x की पावर नाइन आ रहा है और आपको x की पावर नाइन का ही x की पावर नाइन का ही कोफिशिएंट फाइंड करना है। तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स नाइन कितना हो जाएगा, इलेवन सी सिक्स अल्फा की पावर फाइव ओवर बीटा की पावर सिक्स। ये तो आ गया इसमें एक्स नाइन का कोफिशिएंट। यही तरीका हमें इसके लिए भी फॉलो करना है, इसको ध्यान में रखना है, ये हमने क्या लिखा है, है ना, अभी ज़रूरत पड़ेगी। अब हम इसके लिए करते हैं, यही सारा तामझाम इसके लिए भी करना है हमें। इसमें x की पावर माइनस नाइन का हमें कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है, तो हमें पता करना है पहले कि इसके एक्सपेंशन के टाइम पर कौन सी टर्म होगी जिसमें x minus nine आएगा। तो तरीका वही है हमारे पास, हमारे पास एक फॉर्मूला है, ये फाइंड आउट करना कि x की पावर माइनस नाइन इसके एक्सपेंशन की कौन सी टर्म है। तो फॉर्मूला है r equal to N P minus M over P plus Q.
एन हमारे पास ये पावर है इलेवन, पी हमारे पास जो पहला एक्स है उसकी पावर है, और एम हमारे हमारे पास ये है। तो एम हमारे पास कितना है? माइनस नाइन, तो ये हो जाएगा प्लस नाइन, और ये हो जाएगा वन प्लस थ्री, ये हो जाएगा ट्वेंटी ओवर फोर, और ये आ जाएगा फाइव। इसका मतलब आर की वैल्यू फाइव पर आपको x की पावर माइनस नाइन मिलेगा और उसी का कोफिशिएंट हमें चाहिए। तो अब आपको पता है जब किसी का एक्सपेंशन करना होता है तो उसकी जनरल टर्म का फॉर्मूला कुछ इस तरीके से लिखते हैं, T R plus one. R हमने कितना निकाल लिया है? फाइव, तो ये फाइव प्लस वन हो जाएगा। अब आगे कैसे लिखेंगे? इलेवन सी फाइव, जो पहली टर्म है alpha एक्स, उसकी पावर क्या क्या लिखेंगे? इन दोनों को माइनस करके, और जो दूसरा है क्या है दूसरा, minus one over beta x cube की पावर कितना हो जाएगा? फाइव। यहां तक आपको क्लियर हो चुका होगा। अब ये चीज देख लें क्या लिखा है इसमें। ये है x की पावर सिक्स यहां पर हो गया, यहां पर x की पावर माइनस फिफ्टीन हो गया। सिंप्लीफाई करोगे तो x की पावर माइनस नाइन आ गया। पर हमें क्या चाहिए? हमें कोफिशिएंट ऑफ x की पावर माइनस नाइन चाहिए, जो कि हमारे पास आएगा इलेवन सी फाइव। आगे क्या लिखेंगे हम? alpha की वैल्यू सिक्स और बीटा की वैल्यू फाइव, और साथ में हम ये माइनस भी लगाएंगे आगे, तो इसमें हमारे पास माइनस भी आ जाएगा। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो हमें x की पावर माइनस नाइन का कोफिशिएंट मिल गया, जो कि ये है, और इससे पहले हम यहाँ पर x की पावर नाइन का कोफिशिएंट फाइंड आउट कर चुके थे। अब क्योंकि क्वेश्चन में इन दोनों को इक्वल रखने के लिए कहा है तो हम इक्वल रखेंगे। तो ये हमारे पास क्या है, माइनस इलेवन माइनस यहाँ पर है, alpha की वैल्यू सिक्स, बीटा की वैल्यू फाइव, और यहाँ जो हमने निकाला था वो था इलेवन सी सिक्स, alpha की वैल्यू फाइव, बीटा की वैल्यू, बीटा की पावर सिक्स। इलेवन सी सिक्स ये है alpha की वैल्यू फाइव और बीटा की वैल्यू सिक्स। अब हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए ये तो कैंसिल हो जाएगा, दोनों सेम है। ये alpha की वैल्यू फाइव यहाँ कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। अब अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करके देखोगे तो alpha बीटा आपके पास माइनस वन आ रहा है, और alpha बीटा का जो स्क्वायर है वो किसके इक्वल आ रहा है, वन के। तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर कितना आ चुका है, वन आ चुका है। ठीक है, तो इसको हमें ऐसे ही सॉल्व करना था। Thanks for watching.